नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों सावधान, शनिदेव ने आपका हिसाब कर दिया है। 9 से 15 अगस्त 2023 अब आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। आने वाले अगले छह दिनों का समय आपके जीवन में काफी बड़े बदलाव एवं काफी बड़े परिवर्तन लेकर आ रहा है। अगले छह दिनों में ऐसी ऐसी घटनाएं आपके साथ होने वाली है जिसे सुन करके आपके भी रोंगटे कांप जाएंगे। आज की हमारी पूरी वीडियो आपके ग्रह गोचर पर आधारित है। वीडियो में बताई जा रही एक एक बात बिल्कुल सच होने वाली है। शुरुआत से लेकर के अंत तक सारी बात सुनना, अच्छे से समझना, यह वीडियो देखकर बातें जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सर्वप्रथम माता रानी के सभी सच्चे भक्त बिना देर करे इसी पल इस वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाएं और सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आपको बता दें, आने वाला यह समय व्यावसायिक संदर्भों में आपके लिए कुछ मुश्किलें लेकर आ सकता है। कारोबार में दोस्तों आपको अपनी योजनाएं बदलनी पड़ सकती है। कारोबार में आपको अपने काम नए सिरे से शुरू करने पड़ेंगे। व्यापार में नई नई शुरुआत करनी पड़ सकती है। तो यदि आपके सामने इस प्रकार की कोई भी मुश्किल आती है, यदि आपके सामने इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आता है, तो आपको शांति से बैठकर संयमता के साथ, बुद्धिमानी के साथ अपने निर्णय लेने चाहिए। साथ ही दोस्तों मुश्किलों से मुंह मोड़कर भागना ना सीखें। जी हाँ दोस्तों, मुश्किलों से मुंह मोड़कर आपको भागना नहीं है। आपको मुश्किलों का सामना करना आना चाहिए, परेशानियों का सामना करना आना चाहिए। वहीं दोस्तों समय पर आपके सारे रुके हुए काम पूर्ण हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, जीवन में एक बात सदैव याद रखिएगा कि जो होता है हमेशा अच्छे के लिए होता है। जो भी हो रहा है, जो कुछ भी होता है, हमेशा अच्छे के लिए होता है। इसीलिए चीजों को देखकर यह मत सोचना कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मैंने तो भगवान की इतनी भक्ति करी है, फिर मेरे साथ बुरा क्यों होता है। आपको दोस्तों परिस्थितियों के अनुसार खुद को तय नहीं करना है कि क्या सही है क्या गलत है।
कई बार दोस्तों अक्सर भगवान हमारे साथ वही करते हैं जो हमारे लिए अच्छा होता है, इसीलिए चीजों को थोड़ा समय देना प्रारंभ कर दीजिए। चीजों में सुधार आएगा, चाहे थोड़ी देर क्यों ना लग जाए, लेकिन सुधार अवश्य आएगा। इसीलिए आप परेशान मत होइए, घबराइए मत, मुश्किलों का सामना करिए। साथ ही दोस्तों दफ्तर में आपको अपने प्रयासों में बढ़ोतरी करनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, दफ्तर में आप जो भी काम को पूरा कर रहे हैं उसमें अपनी कोशिशें बढ़ा दीजिए, उनमें अपने प्रयासों को बढ़ा दीजिए। देखिए अभी आप जिस गति से काम कर रहे हैं, हो सकता है कि आपको अधिक मेहनत करने की आवश्यकता हो। इसीलिए दोस्तों हम भी आपको यही सलाह देना चाहेंगे कि आप अपने प्रयासों को थोड़ा बढ़ा दीजिए, अपनी कोशिशों को जरा बढ़ा दीजिए, तो आपको अच्छे परिणाम भी प्राप्त होने लगेंगे। साथ ही साथ दोस्तों काम के सिलसिले में आपको कहीं बाहर जाना पड़ सकता है। दफ्तर में किसी काम से आपके बॉस आपको कहीं बाहर भेज सकते हैं, कहीं यात्रा पर भेज सकते हैं। ऐसे में आपको अपने काम टालना नहीं है। कई बार दोस्तों यह गलती हम बार-बार कर देते हैं कि हम सोचते हैं कि यह काम मैं कल कर लूँगा, परसों कर लूँगा, आ करके फिर कभी कर लूँगा। लेकिन दोस्तों आपको भूल कर भी अपने कामों को टालने की गलती नहीं करना है। समय रहते आप अपने कामों को निपटाइए, समय रहते आप अपने कामों को पूरा करिए, क्योंकि कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि जो काम हम शुरू कर देते हैं उसे समाप्त करना भी आवश्यक हो जाता है। तो आप अपने कामों को टालने की गलती मत करिए, समय रहते आपको अपने सारे काम निपटा लेने हैं तो अच्छे परिणाम मिलेंगे। वहीं दोस्तों वाहन चलाते समय आपको जोखिम नहीं उठाना है। जी हाँ दोस्तों, वाहन चलाते समय काफी सावधानी आपको बरतनी है। बिना देखे बेकाबू होकर सड़क पर वाहन ना चलाएं, अन्यथा नकारात्मक ग्रह आपके साथ कोई छोटी मोटी दुर्घटना भी करा सकते हैं। तो वाहन चलाते समय आपको काफी सतर्क रहना होगा। वहीं दोस्तों जल्दबाजी में इन दिनों में निर्णय लेने से बचिए। जी हाँ दोस्तों, जल्दबाजी में आकर, गुस्से में आकर या ज़्यादा खुश होकर आपको अपना कोई भी निर्णय नहीं लेना है, आपको अपना कोई भी फैसला बदलना नहीं है, क्योंकि कई बार दोस्तों हम बिना सोचे समझे निर्णय ले लेते हैं, कई बार हम बिना सोचे समझे फैसला ले लेते हैं, लेकिन बाद में दोस्तों हमें पछताना पड़ता है, बाद में हमें रोना पड़ता है। इसीलिए गुस्से में आकर अपशब्द ना बोले और जल्दबाजी में आकर के कोई भी निर्णय ना ले, अन्यथा दोस्तों दिक्कतें खड़ी हो सकती है।
नई नई परेशानियां खड़ी हो सकती है। पैसों के मामलों में दोस्तों लाभ होने वाला है। धन को लेकर आपकी सारी चिंताएं, आपकी सारी समस्याएं दूर होगी। पैसों के मामलों में समय आप सभी के लिए अच्छा रहने वाला है, शानदार रहने वाला है। धन से जुड़ी आपकी सारी चिंताएं अब जाकर मिट जाएगी। दिन दोस्तों आपके लिए रोमांच से भरा रहेगा। आप काफी अच्छा, काफी तरोताजा महसूस करेंगे। यह दिन आपके लिए काफी रोमांटिक रहने वाला है। आप यदि चाहें तो अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर सैर सपाटे पर घूमने फिरने भी जा सकते हैं। जी हाँ मित्रों, अपने जीवन साथी के साथ समय बिताने का बहुत अच्छा मौका है, बहुत ही अच्छा अवसर है। तो आप चाहें तो अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने अवश्य जाइए। वहीं दोस्तों दफ्तर में दोस्तों के साथ, सहकर्मियों के साथ किसी छोटी मोटी बात पर विवाद हो सकता है। दफ्तर में जो आपके सहकर्मी है, जो आपके साथी है, उनके साथ दोस्तों आपका विवाद होता नजर आ रहा है। आपकी कोई बात उन्हें चुभ सकती है, उनकी कोई बात आपको चुभ जाएगी, जो कि आप दोनों में एक नई मुसीबत खड़ी कर देगा। तो आपको दोस्तों हर बात पर झगड़ा नहीं करना है। चीजों को आप जितना संयमता के साथ, जितना शांति के साथ आगे बढ़ाने का प्रयास करोगे, चीजें उतनी ही सुधरती चली जाएगी, उतनी ही बेहतर होती जाएगी। इसीलिए आपको दोस्तों समय रहते चीजों को सुधारना है, बिगाड़ना नहीं है। वहीं मित्रों आपको बता दें, बेकाबू होकर इस दिन आपको कोई भी निर्णय, कोई भी फैसला नहीं लेना है। आप जो भी निर्णय लेने वाले हैं, आप जो भी फैसला लेने वाले हैं, उसमें आपको काफी दिमाग लगाना होगा। सोच समझकर सतर्कता के साथ आपको अपना निर्णय लेना होगा। बेकाबू होकर जल्दबाजी में या फिर परेशान मन से लिए गए निर्णय अक्सर दुख दे जाते हैं। इसीलिए दोस्तों परेशान मन से दुखी होकर आपको अपना कोई भी निर्णय नहीं लेना है, आपको अपना कोई भी फैसला नहीं लेना है। वहीं मित्रों आपको बता दें, पारिवारिक जीवन आपका खुशहाल रहेगा। अपनों के साथ समय काफी अच्छा बीतने वाला है। अपनों के साथ बातचीत कर कर दिन आपके लिए अच्छा बीतेगा। लेकिन आपको एक बात बता दूं कि आपको अपनों के साथ चीजों को छुपाना नहीं है। यदि कोई बात हो गई है, कोई परेशानी भी हो गई है, तो समय रहते उसे सुलझा लीजिए। अपनों के साथ दोस्तों यह मत सोचिए कि बातें छुपानी है या अपनों से बातें नहीं करनी, उन्हें परेशान नहीं करना। इस तरह की बातों पर विचार विमर्श ना करें। चीजें यदि बिगड़ रही है, कुछ परेशानियां यदि खड़ी भी हो रही है, कुछ बातें यदि आपके हाथों से निकल रही है, तो समय रहते उन्हें सुलझा लेना है।
समय रहते चीजों को सुधार लीजिए, इससे पहले कि वे और भी ज्यादा बिगड़ जाए। दोस्तों आपको बता दें, कई बार जिंदगी में हम दूसरों पर बहुत ज्यादा आश्रित हो जाते हैं, बहुत ज्यादा निर्भर हो जाते हैं। यानी कि जो हमारा काम है, जो हमारी जिम्मेदारी है, जो हमारा कर्तव्य है, हम उसका पालन करना भूल जाते हैं और दूसरों पर निर्भर हो जाते हैं कि तू यह करेगा तो मैं भी यह करूंगा। कई बार हमारी यह छोटी-छोटी गलतियां हमें जीवन में बहुत ज्यादा दुख दे देती है, बहुत ज्यादा मुसीबतों में डाल देती है। लेकिन मित्रों आपको एक बात बता दूं, मनुष्य जीवन में आगे तभी बढ़ता है जब उसके आसपास अच्छे लोगों, सच्चे लोगों, जो दिल से उसका भला चाहते हैं, जो सच में उसकी सहायता करते हैं। और आपके आगे ना बढ़ पाने का सबसे बड़ा, सबसे प्रमुख कारण यही है कि आप दोस्तों छल करने वाले लोगों से घिरे हुए हो। यानी कि आपके आसपास, आपकी निकटता में कई सारे ऐसे लोग हैं जो छल करते हैं, कपट करते हैं। आपके साथ रहने वाले कई सारे ऐसे लोग हैं जो आपके सामने, आपके मुंह पर तो मीठी मीठी बातें करेंगे, आपकी बड़ाई करेंगे, आपकी भलाई करेंगे, लेकिन पीठ पीछे दोस्तों कई सारे लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र बना रहे हैं, पीठ पीछे कई लोग आपके खिलाफ चाल चल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यह लोग आपको आगे बढ़ता नहीं देख सकते और यह लोग बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आप आगे बढ़ें या आप तरक्की करें। इसीलिए यह लोग कुछ भी कर कर, कैसे भी कर कर बस आपको बदनाम करना चाहते हैं, बस आपको बर्बाद करना चाहते हैं। तो समय रहते मित्रों आपको ऐसे लोगों का साथ तुरंत छोड़ देना है। समय रहते ऐसे लोगों से अपना पीछा छुटा लीजिए। साथ ही दोस्तों यदि धन, संपत्ति या फिर कारोबार से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण काम है तो आपको अपने उस काम के लिए कभी भी दूसरों पर आश्रित नहीं होना है। जी हाँ दोस्तों, धन संपत्ति से जुड़े हुए फैसले आपको खुद से लेने होंगे, अपने दिमाग से लेने होंगे, उसी में आपकी भलाई है। यदि आप धन को लेकर दूसरों पर आश्रित रहोगे, पैसों के मामलों में दूसरों पर डिपेंड हो जाओगे, तो लोग दोस्तों आपकी कमजोरियों का कई बार गलत फायदा उठा लेते हैं। साथ ही मित्रों यदि आपके ग्रहों के अनुसार बात करें कि आखिरकार उस व्यक्ति का नाम क्या होगा जो आपको धोखा दे रहा है, तो मित्रों आपको बता दें आपकी राशि के लिए क, न व।
अ नाम वाले, जी हाँ दोस्तों, क, न और अ नाम वाले जातक आपके लिए थोड़े मुसीबतों के कारण बन सकते हैं। इन तीन नाम वाले जातकों से दोस्तों आपको बचना चाहिए। इन तीन नाम वाले जातकों से समय रहते आपको दूर हो जाना चाहिए, क्योंकि यह लोग दोस्तों उस आस्तीन के सांप की तरह है जो आपके सामने, आपके मुंह पर तो आपको कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन पीठ पीछे आपको डसता रहेगा। तो समय रहते ऐसे लोगों से पीछा छुटा लीजिए, समय रहते ऐसे लोगों का साथ छोड़ दीजिए, अन्यथा दोस्तों जिंदगी भर आप पछताते रह जाओगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, अपनों के साथ समय अच्छा बीतने वाला है, लेकिन अपने जो करीबी रिश्तेदार हैं उनसे दोस्तों हर एक बात शेयर ना करें। जी हाँ दोस्तों, आप जो अपने सगे हैं, माता पिता हैं, भाई बहन हैं, जीवन साथी हैं, उनसे अपने मन की बात कर रहे हैं, उनसे अपने दिल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ तक तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। लेकिन यदि आप अपने रिश्तेदारों से, अपने करीबियों से अपने मन की बात करोगे और उन्हें अपने दुख का कारण बताओगे तो आपके सामने तो वह बहुत उदास होंगे, लेकिन पीठ पीछे दोस्तों कोई भी आपके लिए दया का भाव नहीं दिखाएगा। हर कोई दोस्तों आपका मजाक उड़ाएंगे। इसीलिए दोस्तों अपनी धन दौलत और परेशानियों का जिक्र कभी भी आपको किसी से नहीं करना है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, आने वाला समय आप सभी के लिए बेशक काफी शानदार समय है, लेकिन तीन बड़ी सावधानियों का पालन आपको करना होगा। पहली सावधानी दोस्तों कि समय का पालन करना सीखे। जी हाँ दोस्तों, आपकी लेट लतीफ की काफी आदत है, आप अपने कामों को टालते बहुत हैं, तो यह गलती ना करें। सुबह समय पर उठे, समय पर दफ्तर जाएं, समय पर व्यापार को जाएं और कोई भी काम यदि आप करते हैं तो उस काम को प्रयास करें कि आप समय रहते कर लें, इधर उधर की चीजों में ना भटकें। साथ ही दोस्तों अगली सावधानी, जिस काम की शुरुआत करी है उसका अंत जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, कई बार हम जोश जोश में आकर शुरुआत तो कर देते हैं, लेकिन यदि हमें उनमें परिणाम न मिले तो हम टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं और बहुत जल्द हार मान लेते हैं। तो अब आप यह गलती ना करें। एक बार आपने जिस काम की शुरुआत कर दी है तो उस काम में भिड़े रहिए, उस काम में लगे रहिए, जब तक आपको मन चाहे परिणाम ना मिल जाए तब तक आपको पीछे नहीं हटना है।
यानी कि दोस्तों थोड़ी हिम्मत रखिए, थोड़ा जज्बा रखिए, थोड़ी लड़ने की ताकत रखिए। यदि इतनी जल्दी हार मान जाओगे तो कैसे चलेगा? इसीलिए आपको थोड़ा लड़ना होगा, थोड़ा टक्कर सामने वाले को देनी होगी। वहीं दोस्तों पैसा बहुत सोच समझ कर निवेश करना। आप मित्रों दूसरों की बातों में बहुत जल्द आ जाते हो। यदि आपने एक फैसला ले लिया कि मुझे यह करना है, इस प्रकार से करना है, लेकिन कोई और अनजान व्यक्ति आपको आकर के कह दे कि ऐसे नहीं, ऐसे करो, ऐसे ज्यादा लाभ होगा, तो आप अपने आप को उस पर आश्रित कर लेते हैं, आप अपने निर्णय बदल लेते हैं और उसके कहने में आ जाते हैं, जो कि काफी गलत है। तो आप दोस्तों अपनी आदतों को बदलिए, इन चीजों को बदलिए, अन्यथा बहुत सी दिक्कतें आपको आ सकती है। आपको दूसरों के भरोसे नहीं बैठना है, आपको कभी भी दूसरों पर आश्रित नहीं होना है। जीवन में दोस्तों अपने विचार खुद उत्पन्न कीजिए, भगवान की भक्ति करिए, सच्चे मन से महादेव की भक्ति करिए, हनुमान जी की भक्ति करिए। आपको जीवन में कभी भी हार का मुंह नहीं देखना पड़ेगा और जीवन में कभी भी कोई परेशानी आपको नहीं सताएगी। इसीलिए जब भी समय मिले शिवलिंग पर एक लोटा जल चढ़ाइए, रोजाना पांच मिनट निकाल लीजिए, एक लोटा जल शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाइए। और यदि हो सके तो मंगलवार मंगलवार हनुमान जी की मंदिर जाकर हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करिए। इससे आपके सारे रोग, सारे कष्ट, सारा जो आपका डर है, जो आपकी चिंता है, सबको समाप्त हो जाएगी और बहुत खुशहाल आपका जीवन बन जाएगा। दोस्तों आशा करेंगे वीडियो में बताई गई समस्त बातें आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो, सुनकर आनंद आया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करना। साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाएं और सच्चे मन से जय माता दी, हर हर महादेव अवश्य लिखे। उसी के साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको रोजाना प्रतिदिन ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस मिलती रहे। अभी के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।